आदाब दोस्तों, दुनिया भर की अलग अलग कहानियों के Urdu Hindi अनुवाद को सुनने के लिए हमारा नया यूट्यूब चैनल Tarjuma सब्सक्राइब करना न भूलें। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। साथ ही साथ अब आप AdbiDuniya पर मौजूद ऑडियो फाइल्स को स्पॉटिफाई पर भी सुन सकते हैं। शुक्रिया। कहानी Antim Pyaar, Rabindranath Tagore. आर्ट स्कूल के प्रोफेसर मनमोहन बाबू घर पर बैठे मित्रों के साथ मनोरंजन कर रहे थे। ठीक उसी समय योगेश बाबू ने कमरे में प्रवेश किया। योगेश बाबू अच्छे चित्रकार थे। उन्होंने अभी थोड़े समय पूर्व ही स्कूल छोड़ा था। उन्हें देखकर एक व्यक्ति ने कहा, योगेश बाबू, नरेंद्र क्या कहता है, आपने कुछ सुना? योगेश बाबू ने आराम कुर्सी पर बैठकर पहले तो एक लंबी सांस ली और पश्चात बोले, क्या कहता है? नरेंद्र कहता है कि बंग प्रांत में उसकी कोटि का कोई भी चित्रकार इस समय नहीं है। ठीक है, अभी कल का छोकरा है ना, हम लोग तो जैसे आज तक घास छीलते रहे हैं, झुंझला कर योगेश बाबू ने कहा। जो लड़का बातें कर रहा था उसने कहा, केवल यही नहीं, नरेंद्र आपको भी सम्मान की दृष्टि से नहीं देखता। योगेश बाबू ने उपेक्षित भाव से कहा, क्यों, कोई अपराध? वो कहता है कि आप आदर्श का ध्यान रखकर चित्र नहीं बनाते। अच्छा, तो किस दृष्टिकोण से बनाता हूं? दृष्टिकोण? रुपए के लिए? योगेश ने एक आंख बंद करके कहा, व्यर्थ। फिर आवेश में कान के पास से अपने अस्त व्यस्त बालों को ठीक करके बहुत देर तक मौन बैठा रहा। चीन का जो सबसे बड़ा चित्रकार हुआ है उसके बाल भी बहुत बड़े थे। यही कारण था कि योगेश ने भी स्वभाव विरुद्ध सिर पर लंबे लंबे बाल रखे हुए थे। ये बाल उसके मुख पर बिल्कुल नहीं भाते थे, क्योंकि बचपन में एक बार चेचक के आक्रमण से उसके प्राण तो बच गए थे, किंतु मुख बहुत कुरूप हो गया था। एक तो श्याम वर्ण, दूसरे चेचक के दाग। चेहरा देखकर सहसा यही जान पड़ता था मानो किसी ने बंदूक में छर्रे भरकर लिबलिबी दाब दी हो। कमरे में जो लड़के बैठे थे, योगेश बाबू को क्रोधित देखकर उनके सामने ही मुंह बंद करके हंस रहे थे। सहसा वो हंसी योगेश बाबू ने भी देख ली। क्रोधित स्वर में बोले, तुम लोग हंस रहे हो क्यों? एक लड़के ने चाटुकारिता से जल्दी जल्दी कहा, नहीं महाशय, आपको क्रोध आए और हम लोग हंसें, भला ये संभव हो सकता है? हाँ, समझ गया मैं, अब अधिक चातुर्य की आवश्यकता नहीं। क्या तुम लोग ये कहना चाहते हो कि अब तक तुम सब दांत निकाल कर रो रहे थे? मैं ऐसा मूर्ख नहीं हूं। ये कहकर उन्होंने आंखें बंद कर लीं। लड़कों ने किसी प्रकार हंसी रोक कर कहा, चलिए यूं ही सही, हम हंसते ही थे और रोते भी क्यों, पर हम नरेंद्र के पागलपन को सोचकर हंसते थे। वो देखो मास्टर साहब के साथ नरेंद्र भी आ रहा है।
मास्टर साहब के साथ साथ नरेंद्र भी कमरे में आ गया। योगेश ने एक बार नरेंद्र की ओर वक्र दृष्टि से देखकर मनमोहन बाबू से कहा, महाशय, नरेंद्र मेरे विषय में क्या कहता है? मनमोहन बाबू जानते थे कि उन दोनों की लगती है। दो पाषाण जब परस्पर टकराते हैं तो अग्नि उत्पन्न हो ही जाती है। अतएव वो बात को संभालते हुए मुस्कुराते से बोले, योगेश बाबू, नरेंद्र क्या कहता है? नरेंद्र कहता है कि मैं रुपए के दृष्टिकोण से चित्र बनाता हूं, मेरा कोई आदर्श नहीं है। मनमोहन बाबू ने पूछा, क्यों नरेंद्र? नरेंद्र जो अब तक मौन खड़ा था, अब किसी प्रकार आगे आकर बोला, हाँ, मैं ये कहता हूं, मेरी ये सम्मति है। योगेश बाबू ने मुंह बनाकर कहा, बड़े आए सम्मति देने वाले, छोटे मुंह बड़ी बात, अभी कल का छोकरा और इतनी बड़ी बड़ी बातें। मनमोहन बाबू ने कहा, योगेश बाबू जाने दीजिए, नरेंद्र अभी बच्चा है और बात भी साधारण है, इस बात पर वाद विवाद की क्या आवश्यकता है। योगेश बाबू उसी तरह आवेश में बोले, बच्चा है नरेंद्र, बच्चा है, जिसके मुंह पर इतनी बड़ी बड़ी मूछें हों, यदि वो बच्चा है तो बूढ़ा क्या होगा मनमोहन बाबू, आप क्या कहते हैं? एक विद्यार्थी ने बीच में कहा, महाशय, अभी जरा देर पहले ही तो आपने उसे कल का छोकरा बताया था। योगेश बाबू का मुख क्रोध से लाल हो गया। बोले, कब कहा था? अभी, इसे जरा देर पहले। झूठ, बिल्कुल झूठ। जिसकी इतनी बड़ी बड़ी मूछें हैं उसे छोकरा कहूं, असंभव है। क्या तुम लोग यही कहना चाहते हो कि मैं बिल्कुल मूर्ख हूं? सब लड़के एक स्वर से बोले, महाशय, ऐसी बात तो हम भूलकर भी जिह्वा पर नहीं ला सकते। मनमोहन बाबू किसी प्रकार हंसी को रोककर बोले, अच्छा चुप चुप चुप, सब चुप, गोलमाल न करो। योगेश बाबू ने कहा, हाँ नरेंद्र, तुम ये कहते हो कि बंग प्रांत में तुम्हारी टक्कर का कोई चित्रकार नहीं है? नरेंद्र ने कहा, अच्छा, आपने कैसे जाना? तुम्हारे मित्रों ने कहा। मैं ये नहीं कहता, तब भी इतना अवश्य कहूंगा कि मेरी तरह हृदय रक्त पीकर बंगाल में कोई चित्र नहीं बनाता। अच्छा, क्या प्रमाण है इसका? नरेंद्र ने आवेशमय स्वर में कहा, प्रमाण की क्या आवश्यकता है, मेरा अपना यही विचार है। तो तुम्हारा विचार असत्य है। नरेंद्र बहुत कम बोलने वाला व्यक्ति था, उसने कोई उत्तर नहीं दिया। मनमोहन बाबू ने इस अप्रिय वार्तालाप को बंद करने के लिए कहा, नरेंद्र, इस बार प्रदर्शनी के लिए तुम चित्र बनाओगे ना? नरेंद्र ने कहा, जी, विचार तो है। ठीक, मैं देखूंगा तुम्हारा चित्र कैसा रहता है। नरेंद्र ने श्रद्धा भाव से उनकी पग धूली लेकर कहा, जिसके गुरु आप हैं उसे क्या चिंता, देखना सर्वोत्तम रहेगा। योगेश बाबू ने कहा, राम से पहले रामायण, पहले चित्र बनाओ फिर कहना। नरेंद्र ने मुंह फेरकर योगेश बाबू की ओर देखा, कहा कुछ भी नहीं, किंतु मौन भाव और उपेक्षा ने बातों से कहीं अधिक योगेश के हृदय को ठेस पहुंचाई। मनमोहन बाबू ने कहा, योगेश बाबू, चाहे आप कुछ भी कहें, मगर नरेंद्र को अपनी आत्मिक शक्ति पर बहुत विश्वास है। मैं दृढ़ निश्चय से कह सकता हूं, ये भविष्य में एक बड़ा चित्रकार बनेगा।
नरेंद्र धीरे धीरे कमरे से बाहर चला गया। एक विद्यार्थी ने कहा, प्रोफेसर साहब, नरेंद्र में किसी सीमा तक विक्षिप्तता की झलक दिखाई देती है। मनमोहन बाबू ने कहा, हाँ, मैं भी मानता हूँ। जो व्यक्ति अपने घाव अच्छी तरह प्रकट करने में सफल हो जाता है, उसे सर्वसाधारण किसी सीमा तक विक्षिप्त ही समझते हैं। चित्र में एक विशेष प्रकार का आकर्षण और मोहकता उत्पन्न करने की उसमें असाधारण योग्यता है। तुम्हें मालूम है नरेंद्र ने एक बार क्या किया था? मैंने देखा कि नरेंद्र के बाएं हाथ की उंगली से खून का फंवारा छूट रहा है और वो बिना किसी कष्ट के बैठा चित्र बना रहा है। मैं तो देखकर चकित रह गया। मेरे मालूम करने पर उसने उत्तर दिया कि उंगली काटकर देख रहा था कि खून का वास्तविक रंग क्या है। अजीब व्यक्ति है। तुम लोग इसे विक्षिप्तता कह सकते हो, किंतु इसी विक्षिप्तता के कारण ही तो वो एक दिन जरूर अमर कलाकार कहलाएगा। योगेश बाबू आंख बंद करके सोचने लगे, जैसा गुरु वैसा चेला, दोनों के दोनों पागल हैं। उधर नरेंद्र सोचते सोचते मकान की ओर चला। मार्ग में भीड़भाड़ थी, कितनी ही गाड़ियां चली जा रही थी, किंतु इन बातों की ओर उसका ध्यान नहीं था। उसे क्या चिंता थी संभवतः इसका भी उसे पता नहीं था। वो थोड़े समय के भीतर ही बहुत बड़ा चित्रकार हो गया। इस थोड़े से समय में वो इतना सुप्रसिद्ध और सर्वप्रिय हो गया था कि उसके ईर्ष्यालु मित्रों को अच्छा न लगा। इन्हीं ईर्ष्यालु मित्रों में योगेश बाबू भी थे। नरेंद्र में एक विशेष योग्यता और उसकी तूलिका में एक असाधारण शक्ति है। योगेश बाबू इसे दिल ही दिल में खूब समझते थे, परंतु ऊपर से उसे मानने के लिए कतई तैयार न थे। इस थोड़े समय में ही उसका इतनी प्रसिद्धि प्राप्त करने का एक विशेष कारण भी था। वो ये कि नरेंद्र जिस चित्र को भी बनाता था, अपनी सारी योग्यता उसमें लगा देता था। उसकी दृष्टि केवल चित्र पर रहती थी, पैसे की ओर भूल कर भी उसका ध्यान कभी नहीं जाता था। उसके हृदय की महत्वाकांक्षा थी कि चित्र बहुत ही सुंदर हो, उसमें अपने ढंग की विशेष विलक्षणता हो, मूल्य चाहे कम मिले या अधिक। वो अपने विचार और भावनाओं की मधुर रूप रेखाओं को अपने चित्र में देखता था। जिस समय वो चित्र को चित्रित करने बैठता तो चारों ओर फैली हुई असीम प्रकृति और उसकी सारी रूपरेखाएं हृदय पट में गुम्फित कर देता। इतना ही नहीं, वो अपने अस्तित्व से भी विस्मृत हो जाता। उस समय वो पागलों की भांति दिखाई पड़ता और अपने प्राण तक उत्सर्ग कर देने की भी उस समय संभवतः उसको संकोच न होता। ये दशा उस समय की एकाग्रता की होती। वास्तव में इसी कारण से उसे ये सम्मान प्राप्त हुआ। उसके स्वभाव में यूं सादगी थी। वो जो बात सादगी से कहता, लोग उसे अभिमान और प्रदर्शनी से लदी हुई समझते। उसके सामने कोई कुछ न कहता, परंतु पीछे पीछे लोग उसकी बुराई करने से चूकते न थे। सबके सब नरेंद्र को संज्ञाहीन सा पाते।
वो किसी की बात को कान लगाकर न सुनता। कोई पूछता कुछ, वो उत्तर देता कुछ और ही। वो सर्वदा ऐसा प्रतीत होता जैसे अभी अभी स्वप्न देख रहा था और किसी ने सहसा उसे जगा दिया हो। उसने विवाह किया, एक लड़का भी उत्पन्न हुआ। पत्नी बहुत सुंदर थी, परंतु नरेंद्र को गृहस्थिक जीवन में किसी प्रकार का आकर्षण न था। तब भी उसका हृदय प्रेम का अथाह सागर था। वो हर समय इसी धुन में रहता था कि चित्रकला में प्रसिद्धि प्राप्त करे। यही कारण था कि लोग उसे पागल समझते थे। किसी हल्की वस्तु को यदि पानी में ज़बरदस्ती डुबो दो, तब भी वो किसी प्रकार न डूबेगी, वरन ऊपर तैरती रहेगी। ठीक यही दशा उन लोगों की होती है जो अपनी धुन के पक्के होते हैं। वे सांसारिक दुख सुख में किसी प्रकार डूबना नहीं जानते। उनका हृदय हर समय कार्य की पूर्ति में संलग्न रहता है। नरेंद्र सोचते सोचते अपने मकान के सामने आकर खड़ा हो गया। उसने देखा कि द्वार के समीप उसका चार साल का बच्चा मुँह में उंगली डाले किसी गहरी चिंता में खड़ा है। पिता को देखते ही बच्चा दौड़ता हुआ आया और दोनों हाथों से नरेंद्र को पकड़कर बोला, बाबूजी! हाँ बेटा, क्या हुआ? बच्चे ने पिता का हाथ पकड़ लिया और खींचते हुए कहा, बाबूजी देखो, हमने एक मेंढक मारा है जो लंगड़ा हो गया है। नरेंद्र ने बच्चे को गोद में उठाकर कहा तो मैं क्या करूँ? तू तो बड़ा पाजी है रे। बच्चे ने कहा, वो घर नहीं जा सकता, लंगड़ा हो गया है, कैसे जाएगा? चलो उसे गोद में उठाकर घर पहुँचा दो। नरेंद्र ने बच्चे को गोद में उठा लिया और हँसते हँसते घर में ले गया। एक दिन नरेंद्र को ध्यान आया कि इस बार की प्रदर्शनी में जैसे भी हो, अपना एक चित्र उसे भेजना ही चाहिए। कमरे की दीवार पर उसके हाथ के कितने ही चित्र लगे हुए थे। कहीं प्राकृतिक दृश्य, कहीं मनुष्य के शरीर की रूपरेखा, कहीं स्वर्ण की भांति सरसों के खेत की हरियाली, कहीं जंगली मनमोहक दृश्यावली और कहीं वो रास्ते जो छाया वाले वृक्षों के नीचे से टेढ़े तिरछे होकर नदी के पास जा मिलते थे। धुएँ की भांति गगनचुंबी पहाड़ों की पंक्ति जो तेज धूप में स्वयं झुलसी जा रही थी और सैकड़ों पथिक धूप से व्याकुल होकर छायादार वृक्षों के समूह में शरणार्थी थे। ऐसे कितने ही दृश्य थे। दूसरी ओर अनेक पक्षियों के चित्र थे। उन सब के मनोभाव उनके मुखों से प्रकट हो रहे थे। कोई गुस्से से भरा हुआ, कोई चिंता की अवस्था में तो कोई प्रसन्न मुख। कमरे के उत्तरीय भाग में खिड़की के समीप एक अपूर्ण चित्र लगा था। उसमें ताड़ के वृक्षों के समूह के समीप सर्वदा मौन रहने वाली छाया के आश्रय में एक सुंदर नवयुवती नदी के नील वर्ण जल में अचल बिजली सी मौन खड़ी थी। उसके होंठ और मुख की रेखाओं में चित्रकार ने हृदय की पीड़ा अंकित की थी। ऐसा प्रतीत होता था मानो चित्र बोलना चाहता है, किंतु यौवन अभी उसके शरीर में पूरी तरह प्रस्फुटित नहीं हुआ है।
इन सब चित्रों में चित्रकार के इतने दिनों की आशा और निराशा मिश्रित थी, परंतु आज उन चित्रों की रेखाओं और रंगों ने उसे अपनी ओर आकर्षित न किया। उसके हृदय में बार बार यही विचार आने लगे कि इतने दिनों उसने केवल बच्चों का खेल किया है, केवल कागज़ के टुकड़ों पर रंग पोता है। इतने दिनों से उसने जो कुछ रेखाएँ कागज़ पर खींची थी, वे सब उसके हृदय को अपनी ओर आकर्षित न कर सकीं, क्योंकि उसके विचार पहले की अपेक्षा बहुत उच्च थे। उच्च ही नहीं, बल्कि बहुत उच्चतम होकर चील की भांति आकाश में मंडराना चाहते थे। यदि वर्षा ऋतु का सुहावना दिन हो तो क्या कोई शक्ति उसे रोक सकती थी? वो उस समय आवेश में आकर उड़ने की उत्सुकता में असीमित दिशाओं में उड़ जाता, एक बार भी फिर कर नहीं देखता। अपनी पहली अवस्था पर किसी प्रकार भी वो संतुष्ट नहीं था। नरेंद्र के हृदय में रह रहकर यही विचार आने लगा। भावना और लालसा की एक झड़ी सी लग गई। उसने निश्चय कर लिया कि वो इस बार एक ऐसा चित्र बनाएगा जिससे कि उसका नाम अमर हो जाए। वो इस वास्तविकता को सबके दिलों में बिठा देना चाहता था कि उसकी अनुभूति बचपन की अनुभूति नहीं है। मेज पर सिर रखकर नरेंद्र विचारों का ताना बाना बुनने लगा कि वो क्या बनाएगा, किस विषय पर बनाएगा। हृदय पर आघात होने से साधारण प्रभाव पड़ता है। भावनाओं के कितने ही पूर्ण और अपूर्ण चित्र उसकी आँखों के सामने से सिनेमा चित्र की भांति चलते गए। परंतु किसी ने भी दम भर के लिए उसके ध्यान को अपनी ओर आकर्षित न किया। सोचते सोचते संध्या के अंधियारे में शंख की मधुर ध्वनि ने उसको मस्त कर देने वाला गाना सुनाया। इस स्वर लहरी से नरेंद्र चौंक कर उठ खड़ा हुआ। तत्पश्चात उसी अंधकार में वो चिंतन मुद्रा में कमरे के अंदर पागलों की भांति टहलने लगा। सब व्यर्थ, सब व्यर्थ। महान प्रयत्न करने के पश्चात भी उसे कोई विचार न सूझा। रात बहुत जा चुकी थी। अमावस्या के अंधेरे में आकाश परलोक की भांति धुंधला प्रतीत होता था। नरेंद्र कुछ खोया खोया सा पागलों की भांति उसी ओर ताकता रहा। बाहर से रसोइये ने द्वार खटखटा कर कहा, बाबूजी! चौंक कर नरेंद्र ने पूछा, कौन है? बाबूजी, भोजन तैयार है, चलिए। झुंझलाते हुए नरेंद्र ने कटु स्वर में कहा, मुझे तंग न करो, जाओ, मैं इस समय न खाऊँगा। कुछ थोड़ा सा, मैं कहता हूँ बिल्कुल नहीं। और निराश मन रसोईया भारी कदमों से वापस लौट गया। नरेंद्र ने अपने को चिंतन सागर में डुबो दिया। दुनिया में जिसको ख्याति प्राप्त करने का व्यसन लग गया हो, उसको चैन कहाँ। इसी तरह एक सप्ताह बीत गया। इस सप्ताह में नरेंद्र ने घर से बाहर कदम तक न निकाला। घर में बैठा वो सोचता रहा, किसी न किसी मंत्र से तो साधना की देवी अपनी कला दिखाएगी ही। इससे पूर्व किसी चित्र के लिए उसे विचार प्राप्ति करने में देर न लगती थी, परंतु इस बार किसी तरह भी उसे कोई बात न सूझी। ज्यों-ज्यों दिन व्यतीत होते जाते थे, वो निराश होता जाता था। केवल यही क्यों, कई बार तो उसने झुंझलाकर सर के बाल तक नोच लिए। वो अपने आप को गालियाँ देता।
पृथ्वी पर पेट के बल पड़कर बच्चों की तरह रोया भी, परंतु सब व्यर्थ। प्रातःकाल नरेंद्र मौन बैठा था कि मनमोहन बाबू के द्वारपाल ने आकर उसे एक पत्र दिया। उसने उसे खोलकर देखा। प्रोफेसर साहब ने उसमें लिखा था, प्रिय नरेंद्र, प्रदर्शनी होने में अब अधिक दिन शेष नहीं। एक सप्ताह के अंदर यदि चित्र न आया तो ठीक नहीं। लिखना, तुम्हारी क्या प्रगति हुई है और तुम्हारा चित्र कितना बन गया है। योगेश बाबू ने चित्र चित्रित कर दिया है। मैंने देखा है, सुंदर है, परंतु मुझे तुमसे और भी अच्छे चित्र की आशा है। तुमसे अधिक प्रिय मुझे और कोई नहीं। मैं आशीर्वाद देता हूं कि तुम अपने गुरु की लाज रख सको। इसका ध्यान रखना। इस प्रदर्शनी में यदि तुम्हारा चित्र अच्छा रहा तो तुम्हारी ख्याति में कोई बाधा न रहेगी। तुम्हारा परिश्रम सफल हो, यही कामना है। मनमोहन। पत्र पढ़कर नरेंद्र और भी व्याकुल हो गया। केवल एक सप्ताह, केवल एक सप्ताह शेष है और अभी तक उसके मस्तिष्क में चित्र के विषय में कोई विचार नहीं। खेद है कि अब वो क्या करेगा। उसे अपने आत्मबल पर बहुत विश्वास था, पर उस समय वो विश्वास भी जाता रहा। इसी तुच्छ शक्ति पर वो दस व्यक्तियों में सिर उठाए फिरता रहा। उसने सोचा था कि अमर कलाकार बन जाऊंगा, परंतु वाह रे दुर्भाग्य, अपनी अयोग्यता पर नरेंद्र की आंखों में आंसू भर आए। रोगी की रात जैसे आंखों में निकल जाती है, उसकी वो रात वैसे ही समाप्त हुई। नरेंद्र को इसका तनिक भी पता न हुआ। उधर वो कई दिनों से चित्रशाला में ही सोया था। नरेंद्र के मुख पर जागरण के चिन्ह थे। उसकी पत्नी दौड़ी दौड़ी आई और शीघ्रता से आकर उसका हाथ पकड़कर बोली, अजी बच्चे को क्या हो गया है, आकर जरा देखो तो। नरेंद्र ने पूछा, क्या हुआ? पत्नी लीला ने हांफते हुए कहा, शायद हैजा, इसी प्रकार खड़े न रहो, बच्चा बिल्कुल अचेत पड़ा है। बहुत ही अनमने मन से नरेंद्र शयन कक्ष में प्रविष्ट हुआ। बच्चा बिस्तर से लगा पड़ा था। पलंग के चारों ओर उस भयानक रोग के चिन्ह दृष्टिगोचर हो रहे थे। लाल रंग दो घड़ी में ही पीला हो गया था। सहसा देखने से यही ज्ञात होता था जैसे बच्चा जीवित नहीं है। केवल उसके वक्ष के समीप कोई वस्तु धक धक कर रही थी और इस क्रिया से ही जीवन के कुछ चिन्ह दृष्टिगोचर होते थे। वो बच्चे के सिरहाने सिर झुकाकर खड़ा हो गया। लीला ने कहा, इस तरह खड़े न रहो, जाओ जाओ जाकर डॉक्टर को बुला लाओ। मां की आवाज सुनकर बच्चे ने आंखें मली और भर्राई हुई आवाज में बोला, मां, ओ मां। हाँ मेरे लाल, मेरी पूंजी, क्या कह रहा है? कहते कहते लीला ने दोनों हाथों से बच्चे को अपनी गोद में चिपटा लिया। मां के वक्ष पर सर रखकर बच्चा फिर पड़ा रहा। नरेंद्र के नेत्र सजल हो गए। वो बच्चे की ओर देखता रहा। लीला ने उपालंभमय स्वर में कहा, तुम अभी तक डॉक्टर को बुलाने नहीं गए?
नरेंद्र ने दबी आवाज़ में कहा, हैं? डॉक्टर? पति की आवाज़ का अस्वाभाविक स्वर सुनकर लीला ने चकित होते हुए कहा, क्या? नहीं नहीं, कुछ नहीं। जाओ, डॉक्टर को बुला लाओ। हाँ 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 अभी जाता हूँ। नरेंद्र घर से बाहर निकला। घर का द्वार बंद हुआ। लीला ने आश्चर्यचकित होकर सुना कि उसके पति ने बाहर से द्वार की जंजीर खींच ली और वो सोचती रही कि ये क्या। नरेंद्र चित्रशाला में प्रविष्ट होकर एक कुर्सी पर बैठ गया। दोनों हाथों से मुँह को ढांपकर वो सोचने लगा। उसकी दशा देखकर ऐसा लगता था जैसे वो किसी तीव्र आत्मिक पीड़ा से पीड़ित है। चारों ओर गहरे सूनेपन का राज्य था। केवल दीवार लगी हुई घड़ी कभी न थकने वाली गति से टिक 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 कर रही थी और नरेंद्र के सीने के अंदर उसका हृदय मानो उत्तर देता हुआ कह रहा था, धक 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 धक। संभवतः उसके भयानक संकल्पों से परिचित होकर घड़ी और उसका हृदय परस्पर कानाफूसी कर रहे थे। सहसा नरेंद्र उठ खड़ा हुआ, संज्ञाहीन अवस्था में कहने लगा, क्या करूँ? ऐसा आदर्श फिर न मिलेगा। परंतु परंतु वो तो मेरा पुत्र है। वो कहते कहते रुक गया, मौन होकर कुछ सोचने लगा। सहसा मकान के अंदर से सनसनाते हुए बाण की भांति हाय की हृदय बेधक आवाज़ उसके कानों में पहुँची। मेरे लाल तू कहाँ चला गया? जिस प्रकार चिल्ला टूट जाने से कमान सीधी हो जाती है, चिंता और व्याकुलता से ठीक उसी तरह नरेंद्र सीधा खड़ा हो गया। उसके मुख पर लाली का चिन्ह तक न था। फिर कान लगाकर उसने आवाज़ सुनी। वो समझ गया, वो समझ गया कि बच्चा चल बसा। वो मन ही मन बोला, भगवान, तुम साक्षी हो, मेरा कोई अपराध नहीं। इसके बाद वो अपने सिर के बालों को मुट्ठी में लेकर सोचने लगा। जैसे कुछ समय पश्चात ही मनुष्य निद्रा से चौंक उठता है, उसी प्रकार चौंक कर जल्दी जल्दी मेज पर से कागज़, तुलिका और रंग आदि लेकर वो कमरे से बाहर निकल गया। शयन कक्ष के सामने एक खिड़की के समीप आकर वो अचकचाकर खड़ा हो गया। कुछ सुनाई देता है क्या? नहीं, सब खामोश है। उस खिड़की से कमरे का आंतरिक भाग दिखाई दे रहा था। झांक कर उसने भय से थरथर कांपते हुए अंदर देखा तो उसके सारे शरीर में कांटे से चुभ गए। बिस्तर उलट पुलट हो रहा था। पुत्र से रिक्त गोद माँ वहीं पड़ी तड़प रही थी और इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त माँ कमरे में पृथ्वी पर लौटते हुए बच्चे के मृत शरीर को दोनों हाथों से वक्ष स्थल के साथ चिपटाए, बाल बिखेरे, नेत्र विस्फारित किए बच्चे के निर्जीव होठों को बार बार चूम रही थी। नरेंद्र की दोनों आँखों में किसी ने दो सलाखें चुभो दी। उसने होठ चबाकर कठिनता से स्वयं को संभाला और इसके साथ ही कागज़ पर पहली रेखा खींची।
उसके सामने कमरे के अंदर वही भयानक दृश्य उपस्थित था। संभवतः संसार के किसी अन्य चित्रकार ने ऐसा दृश्य सम्मुख रखकर तूलिका न उठाई होगी। देखने में नरेंद्र के शरीर में कोई गति न थी, परंतु उसके हृदय में कितनी वेदना थी, उसे कौन समझता था? उसे वही समझ सकता था। वो तो पिता था। नरेंद्र जल्दी जल्दी चित्र बनाने लगा। जीवन भर चित्र बनाने में इतनी जल्दी उसने कभी न की थी। उसकी उंगलियाँ किसी अज्ञात शक्ति से अपूर्व शक्ति प्राप्त कर चुकी थीं। रूपरेखा बनाते हुए उसने सुना, बेटा, ओ बेटा बेटा बातें करो, बात करो, जरा एक बार तुम देख तो लो, बेटा। नरेंद्र ने अस्फुट स्वर में कहा, उफ, यह असहनीय है। और उसके हाथ से तूलिका छूटकर पृथ्वी पर गिर उठी। किंतु उसी समय उसने तूलिका उठाकर पुनः चित्र बनाना शुरू कर दिया। रह रहकर लीला का क्रंदन रुदन कानों में पहुंचकर उसके हृदय को छेड़ता और रक्त की गति को मंद कर देता और उसका हाथ स्थिर होकर उसकी तूलिका की गति को रोक देता। इसी प्रकार पल पल बीतने लगे। मुख्य द्वार से अंदर आने के लिए नौकरों ने शोर मचाना शुरू कर दिया था। परंतु नरेंद्र मानो इस समय विश्व और विश्वव्यापी कोलाहल से बहरा हो चुका था। वो कुछ भी न सुन सका। इस समय वो एक बार कमरे की ओर देखता और एक बार चित्र की ओर। बस, रंग में तूलिका डुबोता और फिर कागज़ पर चला देता। वो पिता था, परंतु कमरे के अंदर पत्नी के हृदय से लिपटे हुए मृत बच्चे की याद भी वो धीरे धीरे भूलता जा रहा था। सहसा लीला ने उसे देख लिया। दौड़ती हुई खिड़की के समीप आकर दुखित स्वर में बोली, सुनो सुनो, क्या डॉक्टर को बुलाया? जरा एक बार आकर देख तो लेते कि मेरा लाल जीवित है या नहीं। ये ये क्या कर रहे हो? ये क्या क्या चित्र बना रहे हो? चौंक कर नरेंद्र ने लीला की ओर देखा। वो लड़खड़ाकर गिर रही थी। बाहर से द्वार खटखटाने और बार बार चिल्लाने पर भी जब कपाट न खुले तो रसोईया और नौकर दोनों डर गए। वे अपना काम समाप्त करके प्रायः संध्या समय घर चले जाते थे और प्रातःकाल काम करने के लिए आ जाते थे। प्रतिदिन लीला या नरेंद्र दोनों में से कोई न कोई द्वार खोल देता था। आज चिल्लाने और खटखटाने पर भी द्वार न खुला और इधर रह रहकर लीला की क्रंदन ध्वनि भी कानों में आ रही थी। उन लोगों ने मोहल्ले के कुछ व्यक्तियों को बुलाया और अंत में सबने सलाह करके द्वार तोड़ डाला। सब आश्चर्यचकित होकर मकान में घुसे। जीने से चढ़कर देखा कि दीवार का सहारा लिए दोनों हाथ जंघाओं पर रखे नरेंद्र सिर नीचा किए हुए बैठा है। उनके पैरों की आहट से नरेंद्र ने चौंक कर मुँह उठाया। उसके नेत्र रक्त की भांति लाल थे। थोड़ी देर पश्चात वो ठहाका मारकर हंसने लगा और सामने लगे चित्र की ओर उंगली दिखाकर बोला, डॉक्टर डॉक्टर डॉक्टर, मैं अमर हो गया, मैं अमर हो गया।
दिन बीतते गए। प्रदर्शनी आरंभ हो गई। प्रदर्शनी में देखने की कितनी ही वस्तुएं थीं, परंतु दर्शक एक ही चित्र पर झुके पड़ते थे। चित्र छोटा सा था और अधूरा भी। नाम था Antim Pyaar. चित्र में चित्रित किया हुआ था एक मां बच्चे का मृत शरीर हृदय से लगाए अपने दिल के टुकड़े के चंदा से मुख को बार बार चूम रही है। शोक और चिंता में डूबी हुई मां के मुख, नेत्र और शरीर में चित्रकार की तूलिका ने एक ऐसा सूक्ष्म और दर्दनाक चित्र चित्रित किया था कि जो देखता उसकी आंखों से आंसू निकल पड़ते। चित्र की रेखाओं में इतनी अधिक सूक्ष्मता से दर्द भरा जा सकता है, इस बात को पहले कभी किसी ने ध्यान न किया था। इस दर्शक समूह में कितने ही चित्रकार थे। उनमें से एक ने कहा, देखिए योगेश बाबू, क्या कहते हैं आप? योगेश बाबू उस समय मौन धारण किए चित्र की ओर देख रहे थे। सहसा प्रश्न सुनकर एक आंख बंद करके बोले, यदि मुझे पहले से ज्ञात होता तो मैं नरेंद्र को अपना गुरु बनाता। दर्शकों ने धन्यवाद, साधुवाद और वाह वाह की झड़ी लगा दी, परंतु किसी को यह न मालूम हुआ कि उस सज्जन पुरुष का मूल्य क्या है जिसने इस चित्र को चित्रित किया है। किस प्रकार चित्रकार ने स्वयं को धूलि में मिलाकर रक्त से इस चित्र को रंगा है, उसकी ये दशा किसी को भी ज्ञात न हो सकी।